Hello everyone, good morning to all of you. हम क्लास सेवेंथ का टॉपिक कर रहे हैं Fractions and decimal. उसके हम Exercise 2.2 कर रहे हैं। Exercise 2.2 के मैंने आपको पिछली वीडियोस में वन टू थ्री क्वेश्चंस करवा दिए हैं और थ्री क्वेश्चंस के वन टू फोर क्वेश्चंस मैंने आपको पिछली वीडियो में कराए हुए हैं। अब हम फिफ्थ सिक्स्थ क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। मेरे साथ जुड़े रहना, मेरी वीडियो को ज़रूर देखना और मुझे इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और इसकी पिछली वीडियोस का भी पूरा लिंक मैं आपको दे दूँगी। आप प्लीज़ मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर चेक ज़रूर कर लेना। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं बिना देरी के हम अपनी वीडियो। अब हम थ्री क्वेश्चन का थर्ड क्वेश्चन का सिक्स्थ पार्ट करेंगे आज। वो क्या है, five by two into six. पहले आपने देखा होगा कि पिछले लेक्चर्स में हमने जो भी क्वेश्चंस किए हुए हैं उसकी स्टेटमेंट कैसे होती थी। जैसे उन्होंने लिखा हुआ होता था सेवन इंटू थ्री बाई फाइव, ठीक है। सेवन को उन्होंने लेफ्ट साइड पे राइट किया होता है, ठीक है, और थ्री बाय फाइव जो फ्रैक्शन वाला पार्ट था वो उन्होंने राइट साइड पे राइट किया हुआ होता था। तो अब यहाँ पे क्या है, फ्रैक्शन वाला पार्ट लेफ्ट साइड पे है और बिना फ्रैक्शन के पार्ट राइट साइड पे है। तो कंफ्यूज मत होना बच्चों, ये बहुत ही इजी कंसेप्ट है, ठीक है। आप इसे अपने माइंड से ट्रिक से जैसे मर्जी कर लो। इसके मैं आपको दो वेज बताती हूँ। दो वेज कैसे, जैसे आप अगर अब आप सेवेंथ क्लास के स्टूडेंट हो तो आपके लिए तो बहुत ही इजी है, आपको सभी कुछ पता है कि हम कटिंग कैसे करते हैं नंबरों की। कट जब हम करते हैं किसी भी नंबर को ऊपर से नीचे वाले को कटते हैं, ठीक है, जैसे हम टेबल राइट करके टेबल को बोल के देख के। और आप इसका सेकंड कंसेप्ट क्या है कि आप ऊपर वाले नंबर को ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर देना और आपका आंसर आ जाएगा उसके बाद डिवाइड करने से, ठीक है। तो इसका सेकंड वे और फर्स्ट वे मैं आपको दोनों ही बताऊंगी, ठीक है। इसका फर्स्ट वे क्या हो गया, एक तो जैसे हमने यहाँ पे स्टेटमेंट को राइट किया तो आप यहाँ पे कट कर सकते हो, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, आपका आंसर ये आ गया।
और फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो fifteen. This is your answer. ठीक है, तो सेकंड कंसेप्ट देखो क्या है। हमने क्या करना है, फाइव को सिक्स से मल्टीप्लाई कर देना है और टू से डिवाइड कर देना है। फाइव सिक्स जा थर्टी, थर्टी बाई टू। तो अब हम, उन्होंने बोला है कि आपको मिक्स्ड फ्रैक्शन में आंसर लिखना है। जब हम मिक्स्ड फ्रैक्शन की ओर बढ़ेंगे तो हम थर्टी को अंदर रख के टू से डिवाइड ही करेंगे, तो टू वन ज़ा टू आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे वन और जीरो बचा, ये टेन आ गया, टू फाइव ज़ा टेन आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे तो कुछ रिमाइंडर बचा ही नहीं, ठीक है। तो हमारा आंसर इसका भी फिफ्टीन ही आएगा। आप चाहे ऐसे कर लो, चाहे आप ऐसे कर लो, आपकी मर्जी, ठीक है। बहुत इजी कंसेप्ट होता है math. Math कोई टफ चीज़ नहीं होती अगर आप उसे समझ के करें तो, ठीक है। चलो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ। वो क्या है, eleven into four by seven. अब हमने क्या करना है, इलेवन को फोर से मल्टीप्लाई करना है। इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर डिवाइडेड बाय सेवन, ठीक है। तो फोर्टी फोर को सेवन से हम डिवाइड करेंगे। सेवन का टेबल पढ़ेंगे कहाँ तक, सिक्स तक। सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, ठीक है। तो यहाँ पे फोर में से टू गए तो टू आए हमारा, two is remainder, six is quotient, seven is divisor. तो quotient plus remainder over divisor, ये आपका आंसर आ गया। फिनिश। आपने मिक्स्ड फ्रैक्शन में आंसर को राइट कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर एट्थ, वो क्या है, twenty into four by five, ठीक है। अब यहाँ पे भी आप वही कंसेप्ट लगा सकते हो। वो कैसे हमने लगाना है कि आप इस फाइव की इस ट्वेंटी से कटिंग भी कर सकते हो, ठीक है। और आपने क्या करना है, और आप ट्वेंटी की फोर से मल्टीप्लाई करके उसके बाद भी डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। आपकी मर्जी, आपका कभी भी आंसर गलत नहीं होगा एग्जाम में, जैसे मर्जी करके आना, ठीक है। तो हम ऐसे ही करते हैं, फोर टू ज़ा एट मीन्स कि यहाँ पे एट हंड्रेड आ गया और फाइव से हमने यहाँ पे डिवाइड करना है। तो अब हम फिर वही कंसेप्ट करेंगे कि एट हंड्रेड को अंदर रख के फाइव से डिवाइड करेंगे, तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा, ठीक है। बड़ा हो गया तो हमने तो छोटा लेना है, तो फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, और ज़ीरो यहाँ पे एज इट इज़ लग जाएगा। तो यहाँ पे भी देखो रिमाइंडर तो कोई बचा ही नहीं, तो हम रिमाइंडर के लिए हम ये नहीं सोचेंगे कि उन्होंने मिक्स्ड फ्रैक्शन में आंसर लिखने को बोला है। आप जैसे मर्जी करो, यहाँ पे रिमाइंडर बचेगा ही नहीं तो आप कहाँ से लेके आओगे, ठीक है। तो इसका आंसर आ गया वन सिक्सटी, ठीक है। अब हम अपने नेक्स्ट टू क्वेश्चंस जो रहते हैं जल्दी से कंप्लीट कर लेते हैं बिना देरी के। ये क्या है, thirteen into one by three, तो आपने थर्टीन बाई थ्री कर दिया, थर्टीन इंटू वन थर्टीन आ गया ओवर थ्री, तो थर्टीन को आपने थ्री से डिवाइड करना है। थ्री का टेबल कहाँ तक पढ़ोगे, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, और वन आपका रिमाइंडर बचा, फोर आपका क्वोशंट एंड थ्री आपका डिवाइजर, तो आपका आंसर क्या आया, फोर वन बाय थ्री। अब लास्ट क्वेश्चन बचा है हमारा, वो क्या है, fifteen into three by five, ठीक है। अब यहाँ पे भी कटिंग कर सकते हो, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और three into three is nine. आपका आंसर नाइन ही आएगा, जैसे मर्जी कर लो, चाहे आप फिफ्टीन की थ्री से पहले मल्टीप्लाई कर देना, अनदर वे है, ठीक है। आंसर में ऐसे ही मत लिख देना दोनों वे से। Fifteen into three is forty five, forty five by five, ठीक है। तो फोर्टी फाइव को अंदर रख के फाइव से डिवाइड करोगे तो नाइन ही आएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारी ये वीडियो ख़त्म होती है। Thank you for watching my video. ऐसे ही मेरे साथ जुड़े रहना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में इसके बाकी रहते हुए पार्ट करेंगे। Thank you for watching my video.